केदारनाथ देश के बारा जोती लिंगों में से एक बाबा भुलेनाथ का उत्तर दिसा का सबसे प्यारा बरफ की वादियों में बसा हुआ केदारनाथ धाम कब कुलेगा कब यहां हम सब भगत दर्शन कर सकते हैं इसकी फाइनल डेट आ चुकी है लेकिन उससे भी जादा जो है लोगों में एक फेक न्यूज आ गई है कि केदारनाथ के कपाट खुलने की डेट पॉस्पोन हो गई है और केदारनाथ जी के कपाट निर्धारित समय पर नहीं खुल रहे हैं इस तरह की अफवाएं सुनने में आ रही है फोन के माद्यम से कुछ लोगों ने हम से जानकारी ली कि क्या केदारनाथ की जो कपाट खुलने की तिथी है वो आगे बढ़ गई है तो मैं आप सभी को इसी के बारे में आज बताना चाहूंगा इस वीडियो में कि कब खुल रहे हैं बावक दयानिधी केदारना आज की इस वीडियो में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर नए आए हूं तो सस्क्राइब कर लीजिएगा इस चैनल पर हम बाबा केदारनाथ जी की यात्रा संबंदित लेटस्ट अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं तो सबसे पहले मैं ये रहने वाली है तो जो भी भक्त यात्रा का प्लान करना चाहते हैं वो जल्द से जल्द अपना यात्रा रिस्टेशन करा लीजिए अप्रेल महिने के यात्रा रिस्टेशन सब फुल हो चुके हैं जल्द से जल्द आप अपने आगामी डेटों के अनसार यात्रा प्लान क कर सकते हैं और हेलिकॉप्टर की बुकिंग भी जल्द ही आठ अप्रेल को स्टार्ट होने वाली है आठ अप्रेल से हेलिकॉप्टर की बुकिंग आप ऑल्लाइन कर पाएंगे इसके लिए मैं आपको एक डेटेल वीडियो में सारी इन्फोर्मेशन दूँगा फिलाल इस च्छे बज कर 20 मिनिट पर बाबा श्री हरी के कैदारनाजी के कपाट खोल दिये जाएंगे और हर भक्त यहां के दर्शन कर सकता है और इससे पहले हमने अपने चैनल पर आपको लाइव उखी मट से भी जाके दिखाया था वहाँ निर्धारित की जाती है वहाँ लगन कर ये मूरत निकाला गया है अब इसमें कोई भी फेर बदल नहीं हो सकता और आपने देखा होगा कोवीड के दोरान जब कोई भी भक्तियातरा नहीं कर पाया था तब भी निर्धारित समय पर ही बाबाक कैदारनाजी के कपाट खोले गए थे तो ये एक ऐसी प्रकरिया है जो के निरंतर सदियों से चली आ रही है इसको आगे या पीछे नहीं किया जा सकता तो इसलिए के दानाजी के कपाट खोलने की इस बार की जो फाइनल ती थी है वो 25 अप्रेल 2023 सुबे 6 बज कर 20 मिनट की है तो इसी समय के अनुसार कपाट खोलेंगे और हर भक्त के लिए य यहां आके दर्शन कर सकता है और मैं आपको बताना चाहूंगा इस साल जो यात्रा है वो बड़े धूम धाम से चलेगी यात्रा रिस्टेशन अवश्य है जरूर करा के आईएगा क्योंकि इसी के अदार पर गौर्मेंट यहां सारी विवस्ताएं आप लोगों के लिए करक होती है तो कैसा लगा यह अपडेट कोमेंट करके जरू बताना और वीडियो पसंद आया तो लाइक जरू करना चैनल पर नए आए हो सस्क्राइब कर लीजेगा फिर मिलता हूँ एक ऐसे ही नए अपडेट के साथ तब तक के लिए जैहिंद हार हर महादेव जैश्रीकेदा झाल